हेलो स्टुडेंट्स, कैसे हो, बच्चों, आज हो आगको एक कहानी सनाएंगे, गड़ेजी कहानी और एक सेख कहानी बहुत समय प्रानी बात है, इक बार की बात है कि एक बच्चा था बड़े लिया, वो बकिल में चानाने जाता जन्गर में, इसके साथ गाउं के बहुत सारे लोग जाते हैं, तो गाउं के लोगों ने जोसे बोला, एक बार कि बच्चे अगर तुमे शेर्वेर आए ना तो त में बदद करने आजाएंगे तो ठीट लोग सारे मिंके जगल में चले जाते हैं जगल में जाते हैं तो यह और रड़ों को सरारण सुच देढ़ा वो क्याता है जोट लिजाता है बचाओ बचाओ सेर आया लिजाते हैं तो बच्चा हसा है, दावयलों को बहुत साथ है, बच्चले जाते है वाकस, तो अबले दिन में जब सबके साथ वापस जिंगल में आते हैं, तो उसके बोलते हैं मिच्चे से, ये बच्चे अगर आये तो तो हमें वाद लाईगे, तो तेरी मदद करने आ चाहिए, तो इस द बच्चा हो, बच्चा हो, सेर आया, सेर आया, फिर सारे गाउं के लोग भाग के आते हैं, फिर आते हैं, आके देखते हैं कि वहां तो गोल की सेर मी है, अबच्चा हस रहा है, तो फिर चले जाते हैं, फिर इस दिन क्या होता है, सारे गाउं के लोग तो उसकी सरार्पों से परिसान हो चुके हैं तो सब ठान लेता है कि अगर आभी हमने आवाज आएगे ना तो हम जाएंगे नी क्योंकि हमसे बार-बार जूट होता है जिन जंदर में जाता है और रणका बतुलिया चराने तो अब तो सच्छी में सेर आजाता है और उस दिन उसे मदद की जरूरती जरूरती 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 जरू जूट नी बोलना चीए ठीक है ना कभी भी जूट सत बोलना और इस कहानी को देखके शिच्छा लेना कि जूट करनेना हमेशा बूरा होता है अपर चों नेक्स वीडियो को मिलेंगे बाई-बाई